मंजिलें लाख कठिन आएगी मैं गुजर जाऊंगा, और हौसला हार के बैठूंगा तो मर जाऊंगा। कहां है वो लोग जो कहते थे कि मैं रास्ते में बिखर जाऊंगा। अरे तुम्हारे रास्ते में नहीं बिखरना है। NORCET चाहे कितना भी खुद में बदलाव कर ले, लेकिन आपको उस बदलाव के साथ जिंदगी को परिवर्तन करना है और उस सफलता को स्वीकार करके दिखाना है। ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट चीज है कि आपके अपने NORCET 6 में हुआ है बहुत बड़ा फेर बदलाव, लेकिन उस बहुत बड़े फेर बदलाव के साथ में उसके बदलाव को कैसे खुद को बदलने की कोशिश करोगे और उस बदल के साथ में अपने सिलेक्शन को कैसे निकाल लाओगे, वो तमाम चीजें इस वीडियो सेशन के अंदर डिस्कस की जाएगी। तो पूरे वीडियो को अंत तक देखने की कोशिश कीजिएगा प्यारे दोस्तों। आप सब लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, NORCET 6 का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और उसमें खूब सारा चेंजेस देखने को मिला। उनमें क्या चेंजेस है, किस प्रकार से है, क्या है, तमाम चीजों को डील करते हैं। सबसे पहले जैसे कि अपन बात करते हैं कि NORCET के एग्जाम को जो अपना कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है ये कंडक्ट कौन करवाता है, तो आपका अपना AIIMS Delhi, All India Institute of Medical Science New Delhi है, जो NORCET nursing officer की वैकेंसी को कंडक्ट करवाता है। तो nursing officer की वैकेंसी जिस दिन का इंतजार कर रहे थे, चेहरे पे चमक लाने वाली वैकेंसी आ चुकी है। इस वैकेंसी के अंदर प्यारे दोस्तों अपन बात करते हैं जैसे कि पेपर का क्या पैटर्न रहेगा, तो पेपर के अंदर दो स्टेज बताई गई है। पेपर के अंदर आपकी दो स्टेज है, जैसे कि एक स्टेज होगी प्रीलिमिनरी। प्रीलिमिनरी का मतलब आपका इसका प्री टेस्ट देखने को मिलेगा। प्री टेस्ट जैसा कि पिछली बार था उसी प्रकार से इस बार भी है कि उसको सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है। प्री टेस्ट को क्या करना है, सिर्फ आपको एज यूजुअल क्वालिफाई करना है। नेक्स्ट उसके बाद में जो स्टे, जो स्टेप फर्स्ट को कंप्लीट करेंगे वो स्टूडेंट अपीयर हो जाएंगे किसके लिए, मेंस के लिए। जी हाँ, NORCET मेंस के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आ जाएंगे जो फर्स्ट को क्लियर करेंगे। जैसा कि पिछली बार भी आपको पैटर्न के अंदर बताया गया था कि जो पोस्ट होती है उससे 5 गुना स्टूडेंट को एनरोल किया जाता है, वो वाला पैटर्न, या फिर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में जो क्रॉस करके आएंगे वो उनको मेंस के लिए एलिजिबिलिटी में ले लिया जाएगा। नेक्स्ट अगर इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बात करें कि NORCET जो प्रीलिमिनरी वाला आपका एग्जाम है उसके अंदर क्या वेटेज है, क्या पोर्शन है, कैसे चीजें। सबसे पहले तो बात करेंगे तो प्री का टाइम ड्यूरेशन कितना होगा, 90 मिनट का। प्री का टाइम ड्यूरेशन कितना है, 90 मिनट का। क्वेश्चन की संख्या कितनी होगी, 100 क्वेश्चन आएंगे। प्री के अंदर 100 क्वेश्चन है, 90 मिनट है, जिसके अंदर अगर सब्जेक्ट को वेटेज को देखें तो दो टुकड़ों में तोड़ दिया। 20 क्वेश्चन होंगे वो आपके जीके के, रीजनिंग के और जनरल एप्टीट्यूड जैसे देखने को मिलेंगे, और वहीं पे 80 क्वेश्चन आपके किसके आएंगे, सब्जेक्ट ओरिएंटेड देखने को मिलेंगे प्री में। मार्क्स की बात करते हैं तो हर एक सवाल आपको सही जवाब एक नंबर देके जाएगा, वहीं पे गलत जवाब होगा वो वन अपॉन थ्री। ध्यान रखिएगा वन अपॉन थ्री का मतलब 3 क्वेश्चन गलत होने पे एक क्वेश्चन कट जाएगा या एक नंबर कट जाएगा, वो वाला देखने को मिलेगा। जो सेक्शन होगा वो क्या बोल दिया, फाइव, फाइव सेक्शन इसमें देखने को मिलेंगे, 18 मिनट का ईच सेक्शन होगा और हर एक में 20 क्वेश्चन होंगे। वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, ये आप सब लोगों को प्रभावित कर रहा होगा कि सर ये क्या चमत्कार हो गया। या आपको बोला गया 18-18 मिनट के 5 स्लॉट आपके पेपर में ओपन होंगे, हर एक स्लॉट में 20 क्वेश्चन दिए जाएंगे। जैसे कि जिनको अपन वर्बली में बोलूं तो जैसे कि A B C D E, अब पहले स्लॉट में आपने पहला क्वेश्चन अटेंड किया, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, फिर वापस से भले पहला, दूसरा, तीसरा, लेकिन एटलीस्ट 20 क्वेश्चन को आपको कंप्लीट करके अगर आप नेक्स्ट राउंड में चले गए तो वापस से पहले वाले राउंड में नहीं आ पाओगे। ध्यान दीजिएगा प्यारे दोस्तों, कुल मिला के कहने का मतलब है कि 18 मिनट 18 मिनट वो कहते हैं ना, आपने चक दे इंडिया में सुना होगा कि ये तुमसे कोई समय नहीं छीन सकता। तो ये 18 मिनट का शेड्यूल है आपका पार्ट एक सेक्शन के लिए। अब उस सेक्शन को 18 मिनट के बाद वो ऑटो बी में चला जाएगा, ऑटो सबमिट हो जाएगा, पहले तरीका। दूसरा तरीका, हमने 18 मिनट से पहले कंप्लीट कर लिया, जैसे कि सर मैंने तो सेक्शन ए के 20 क्वेश्चन 12 मिनट में ही कर लिए, तो तुम सेव एंड नेक्स्ट कर दो, आप सेक्शन बी में चले जाओगे। लेकिन अगर अगले सेक्शन में चले गए तो पहले वाले में वापस नहीं आ पाओगे। ये सबसे बड़ा फेर बदलाव है। इसीलिए किसी भी सेक्शन में कितने क्वेश्चन डिसाइड करने हैं, कितने अटेम्प्ट करने हैं, ये आपको उसी समय डिसाइड करना पड़ेगा। हाँ, 20 क्वेश्चन तक आपके पास में फ्लक्चुएट है। पहला सेक्शन पढ़ रहे हो, एक करो, एक के बाद छठा करो, छठे के बाद नवा करो, नवे के बाद दूसरा करो, दूसरे के बाद उन्नीसवां करो, लेकिन 20 के अंतराल में ही घूम सकते हो। लेकिन जैसे ही 20 से 21 में प्रवेश कर गए, अब वापस से इन 20 क्वेश्चन में आप फेर बदलाव नहीं कर सकते। तो क्वेश्चन कितने अटेंड करने हैं, ये लगातार आपको सीक्वेंस के साथ में ही चलते रहना है। यानी सवाल आया तो जवाब दे दो। वो जो पहले होता था ना कि मैं वापस आ जाऊंगा, तो उसको बोलना कि मैं एक लिमिटेड दायरे के साथ तो वापस आ सकता हूं, लेकिन बहुत ज्यादा दूर चला गया तो मैं वापस नहीं आ पाऊंगा। बहुत ज्यादा दूर का मतलब अगर तुम सेक्शन से ही बाहर निकल गए तो वापस नहीं आ सकते। तो यहाँ आपके पांच सेक्शन है, 18 मिनट 20 क्वेश्चन, घबराने वाली कोई बात नहीं है। जितना तुम्हें आता है तुमसे ज्यादा किसी को नहीं आता, और जो तुम्हें नहीं आता वो पूरे विश्व में किसी को नहीं आता है। चलो नेक्स्ट अपन ने बोल दिया note each section will appear one by one during the 90 minute duration at the one time only. और ये 90 मिनट का आपका पूरा का पूरा पेपर देखने को मिलेगा, जिसमें 100 क्वेश्चन आपको वन बाई वन सेक्शन के साथ में अटेम्प्ट करने हैं। और ये आपके प्री वाला मामला था। नेक्स्ट अगर अपन बात करते हैं प्री में क्वालिफिकेशन का क्या क्राइटेरिया देखने को मिलता है, तो अगर कोई जनरल कैंडिडेट है या फिर ईडब्ल्यूएस का है, उसको 50 परसेंटाइल यानी 50 परसेंटाइल के नंबर लाने जरूरी है, वेरी इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरा ओबीसी, ओबीसी में 45 परसेंटाइल, एससी एसटी में 40 परसेंटाइल, पीडब्ल्यू में भैया जी एडिशनल 5 परसेंटाइल रिलैक्सेशन होगा उसके अनुसार। नेक्स्ट पीडब्ल्यू यूआर ईडब्ल्यूएस में 45 होगा, पीडब्ल्यू ओबीसी में 40 होगा और एससी एसटी के पीडब्ल्यू में 35 परसेंटाइल देखने को मिलेंगे। परसेंटाइल का मतलब जो टॉप रैंक का स्टूडेंट होता है उसे 100 परसेंटेज मान लिया जाता है और उससे नीचे सीक्वेंस में चीज को उतारा जाता है। तो कुल मिलाकर के प्री का क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया आपका एज यूजुअल है, इतना ज्यादा टफेस्ट नहीं है जैसा हमेशा देखने को मिलता है। उसके बाद अगर बात करते हैं मेंस वाला पेपर, जो NORCET का मेन कलेजा, आपकी रैंक डिसाइड करेगी आपका सिलेक्शन। प्री में आपकी रैंक फर्स्ट आती है तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। प्री वाला तो सिर्फ क्वालिफिकेशन एग्जाम है, उसको पास करके आप मेंस में अपीयर हो सकते हैं, लेकिन मेंस ही डिसाइड करेगा कि आपको कौन सी चीज किस प्रकार से देखने को मिलेगी। अगर अपन बात करते हैं कि ये मेंस का टाइम ड्यूरेशन क्या होगा तो इसमें भी 90 मिनट ही होंगे। अगर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर कितने देखने को मिलेंगे तो इसमें क्वेश्चन की संख्या 100 ही होगी। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि मेंस में सिर्फ नर्सिंग आएगी और तुम तो नर्सिंग के सिकंदर हो, और नर्सिंग में भी क्या आएगा, scenario based question. Scenario based question का मतलब आपके सामने कंडीशन क्रिएट की जाती है, जैसे कि ये patient come into the emergency department with the oozing of blood from the head after the road traffic accident. Initial assessment should be completed by the nurse. Patient level of consciousness is altered sensorium. What is the next priority intervention done. ऐसे सवाल आपसे पूछे जाएंगे और ये सवाल वाला चीज क्या कहलाती है, सिनेरियो, यानी कंडीशन क्रिएट करना। एक सवाल सही जवाब एक नंबर देगा, गलत जवाब एक बटा तीन काट के दिखाएगा negative. Section same to same होगा, 18-18 मिनट के स्लॉट होंगे जिनमें 20-20 क्वेश्चन होंगे। एक स्लॉट को अटेम्प्ट करके अगले में जाओगे, फिर वापस पुनः वापस रिवर्स गियर काम नहीं करेगा। नेक्स्ट हो गया कि इसमें भी आपके 90 मिनट हैं और ये पूरा पेपर का पैटर्न है। यहां पर भी आपकी क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया वो सेम टू सेम है। जनरल और ईडब्ल्यूएस 50 परसेंटाइल होगा, ओबीसी 45 होगा, एससी एसटी 40 होगा, पीडब्ल्यू एडिशनल 5 परसेंटेज है और इसके अंदर ये 5 5 परसेंटेज ये सब में देखने को मिला, 50 का 45, 45 का 40 और 40 का 35। ये क्वालिफाइंग क्राइटेरिया है। अब जैसा कि आप सबको पता ही है कि NORCET के अंदर आप ये तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के सिलेक्शन हो जाओगे, बोले तो सफलता के शिखर पे चढ़ जाओगे, लेकिन जितनी पोस्ट होगी वही टॉप मोस्ट स्टूडेंट उसके क्राइटेरिया में आएंगे। जो जितनी ज्यादा हायर रैंक निकाल के लाएगा उतनी ज्यादा उसकी बेटर चॉइस उसको अवेलेबल मिलेगी। जो ज्यादा स्टूडेंट जो अपनी टॉप रैंक के साथ सेलेक्ट होंगे, टॉप का मतलब बेस्ट रैंक के साथ सेलेक्ट होंगे, उनको अपनी बेस्ट चॉइस मिलेगी। ये आप सबको पता ही है, वो कहते हैं ना पहले आओ पहले पाओ जैसा। नेक्स्ट आपको फॉर्म को अप्लाई करने से पहले उसकी कंप्लीट अधिसूचना यानी कंप्लीट जो आपका ऑफिशियली नोटिस आया है उसको और डिटेल के साथ में पढ़ लें कि कौन सी चीज क्या है। फॉर्म की जानकारी आपको वैकेंसी अलर्ट के माध्यम से मिल चुकी है। हमारे उत्कर्ष परिवार के प्यारे दोस्तों, सपोर्ट टीम से जुड़ना चाहते हो तो इस मेल आईडी के माध्यम से, सपोर्ट स्टूडेंट पैनल के माध्यम से और वैकेंसियों की न्यूज की इंफॉर्मेशन को प्राप्त करना, लिंक को प्राप्त करना, तो इस नंबर के ऊपर मिस कॉल का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज है कि सर नर्सिंग का सिलेबस क्या देखने को मिलेगा। तो नर्सिंग में प्यारे दोस्तों एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, जो आपको पता है एनाट फिजियो तो क्या है, जड़े हैं, या जिसे आप क्या बोल सकते हो मकान की नींव है। एना फिजियो होने के बाद ही मेडिकल सर्जिकल शुरू होती है। चलेगा। फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग अति महत्वपूर्ण पोर्शन देखने को मिलता है जो एमएसएन के साथ कॉन्जॉइंट होकर के NORCET के द्वारा पूछा जाता है। नेक्स्ट आपकी psychiatric nursing, mental health nursing जिसे बोलते हो, एग्जाम पॉइंट ऑफ से इंपॉर्टेंट है। Community health nursing exam point of से आपका पॉइंट इंपॉर्टेंट रहेगा। मिडवाइफरी एंड गायनेकोलॉजी यानी ओब्स एंड गायनी के सवाल आपके लगातार पेपर में आते हैं। पीडियाट्रिक नर्सिंग जो आपके पीडियाट्रिक वाले सवाल के पोर्शन पूछे जाएंगे। एडमिनिस्ट्रेशन मैनेजमेंट रिसर्च जो रिसर्च वाला पोर्शन होता है।
माइक्रोबायोलॉजी है, साइकोलॉजी है, सोशियोलॉजी है, फार्मेकोलॉजी और न्यूट्रिशन है। ये नर्सिंग के लगभग सारे सब्जेक्ट होते हैं जो आपके एग्जाम के अंदर आ सकते हैं। हर बार एग्जाम के अंदर सवाल कुछ न कुछ 19-20 ऊपर नीचे हो सकते हैं, लेकिन इसके बाहर कुछ भी नहीं जाता है। एक लिमिटेड पैटर्न है, तो सिलेबस में कोई चेंजेस नहीं है, एग्जाम के क्वालिफिकेशन में कोई चेंजेस नहीं है, सिर्फ एग्जाम के पेपर के अंदर थोड़ा सा डिसाइड करने का तरीका चेंज कर दिया। बोले तो 18 मिनट का टाइम दे करके एक एक सेक्शन बना दिए और उसके 5 सेक्शन बना दिए, तो उन सेक्शन से अपने को बिल्कुल नहीं घबराना है। ध्यान रखिएगा, नॉन नर्सिंग में जनरल नॉलेज है, एप्टीट्यूड है, ये वाली चीजें आपके नॉन नर्सिंग में। इसके साथ में आपको पता ही है रीजनिंग मैथ्स के एक दो सवाल आ ही सकते हैं। नेक्स्ट सर, ऐसी कोई तैयारी या इसी एग्जाम के पैटर्न के ऊपर हमें कोई कंसेप्ट मिल जाता है तो हमारी तैयारी बहुत जोरदार जबरदस्त जिंदाबाद वाली मजबूत हो सकती है और हम अपने सफलता के शिखर पे चढ़ करके दिखा सकते हैं। तो जी हाँ प्यारे दोस्तों, मेरे पीछे लगे थंबनेल के माध्यम से आप सबको पता चला होगा कि NORCET 6 से ओरिएंटेड हमने लॉन्च कर दी एक टेस्ट सीरीज, जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज के अंदर आपकी 24 टेस्ट देखने को मिलेंगे। कितने टेस्ट देखने को मिलेंगे? 24 टेस्ट होंगे और जिनकी फीस कितनी रहने वाली है, मात्र तीन सौ रुपए के अंदर आप 24 टेस्ट को अटेम्प्ट करके आप अपनी सफलता के शिखर पे जा सकते हैं। इस टेस्ट सीरीज को प्राप्त करने के लिए एक आसान तरीका होगा, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको मिलेगा एक लिंक और लिंक को ओपन करके आप इस टेस्ट सीरीज को परचेज कर सकते हैं। दूसरा आसान तरीका होगा, आज ही डाउनलोड करें Utkarsh ऐप और Utkarsh ऐप में प्ले स्टोर से माध्यम से Utkarsh ऐप ने डाउनलोड किया और उस ऐप में जाओगे तो इसी बुकलेट के साथ में मिलेगी। अति महत्वपूर्ण चीज है कि प्यारे दोस्तों, ये 5 मार्च से यह टेस्ट सीरीज शुरू हो रही है। 5 मार्च 2024 से यह टेस्ट सीरीज शुरू होगी। उसमें भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि सर ये जो आपने 18 मिनट 20 क्वेश्चन का सेक्शन का पैटर्न है ये कैसा होता है, हमें कैसे पता चलेगा? तो पहला टेस्ट, जी हां प्यारे दोस्तों, 5 मार्च को होने वाला पहला टेस्ट ऑल इंडिया लेवल पे होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट। बाकी टेस्ट के लिए आपको पे करना पड़ेगा 300 रुपए, लेकिन ऑल इंडिया लेवल पे जो पहला टेस्ट होगा वो होगा बिल्कुल मुफ्त। तो इसके लिए देश और दुनिया में अटक से कटक और कश्मीर से कन्याकुमारी की वादियों में बैठे हुए नर्सिंग ऑफिसर की तैयारी करने वाले तमाम फ्यूचर नर्सिंग ऑफिसर का दिल खोल के स्वागत होगा। वो Utkarsh ऐप को डाउनलोड करे, उस टेस्ट सीरीज में जाए, इसे एड टू लाइब्रेरी करे और 5 तारीख को होने वाले पहले टेस्ट को फ्री ऑफ कॉस्ट में अटेम्प्ट करें। उसके बाद अपनी रैंक का एनालिसिस करें, उसके बाद कंप्लीट एक्सप्लेनेशन को पढ़ें, अपने आप को मजबूत करें और बेहतरीन वाली तैयारी सेल्फ एनालिसिस के साथ में एग्जाम के अंदर कॉन्फिडेंट के साथ उतरना चाहते हो तो ये 2400 टेस्ट अटेम्प्ट करोगे तो डेफिनेटली आप उस मंजिल तक पहुंच पाओगे जिसके लिए घर से निकले हो। वो कहते हैं ना, मां तेरे पसीने की हर बूंद को मैं मोती सा चमकाऊंगा, तू देख सपने बड़े पूरे करके मैं दिखलाऊंगा। तो ये रामबाण साबित होगी आपके सिलेक्शन के लिए। अगर ये वीडियो सेशन आपको लगा जोरदार जबरदस्त जिंदाबाद वाला तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर नहीं किया है तो मैक्सिमम लोगों तक शेयर कर दीजिएगा और तमाम उन लोगों को इंफॉर्मेशन दे दीजिएगा जिनका ख्वाब है सरकारी कर्मचारी बनना। डेफिनेटली तुम बेहतर से बेहतरीन वाली करके दिखाओगे, क्योंकि जितना तुम्हें आता है तुमसे ज्यादा किसी को नहीं आता है। अगर वीडियो के बारे में जानकारी संतुष्ट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर छोड़िएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और ऐसी अच्छी अच्छी जानकारियां प्राप्त करने के लिए जुड़े रहें Utkarsh परिवार के साथ। आज के लिए इतना ही। हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, पढ़ते रहे, मस्त रहे, बने रहे Utkarsh परिवार के साथ और कर दिखाएगा कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। Thank you so much.